हेलो फ्रेंड्स, क्या कोई बता सकता है कि ये क्या है? सबसे पहले तो आप इसका क्रंच देखिए कि कितने क्रंची बने हैं। तो सर्दियों के मौसम में ये मेरे फेवरेट है, मैं इसे लगभग बनाती रहती हूँ। तो ये थे फ्रेंड्स मखाने। आज मैं आपके साथ एक रेस, ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो बेहद ही हेल्दी होती है, टेस्टी होती है और बनाने में पाँच सात मिनट मुश्किल से लगते हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है। मखाने खाने के तो देखो बहुत सारे फ़ायदे हैं, हर किसी को पता होता है कि मखाने खाने से हड्डियाँ मजबूत होती है, शरीर को ऊर्जा मिलती है, स्किन के लिए भी अच्छा होता है। बाकी ना मेरे को बहुत ज़्यादा कुछ पता नहीं है, बाकी आप गूगल बाबा से पूछ लेना कि सर्दियों में मखाने खाने के कितने फ़ायदे हैं, तो आपको ढेर सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ से मिल जाएगी। और बनाने में आपने बहुत ही कम सामान यहाँ पे चाहिएगा। तो मैंने ले ली है कढ़ाई और उसमें दो बड़े चम्मच के लगभग मैंने डाल दिया है घी। जब तक घी गर्म हो रहा है तो हमें चाहिएगा गुड़, तो मैंने गुड़ को भी उतार लिया है और अब गुड़ को ना हल्का सा कूट लेंगे। तो एक साफ सुथरा कपड़ा ले लिया मैंने यहाँ पे और गुड़ की दो से तीन डली डाल ली है। इसको अच्छे से कूट लेंगे ना तो चाशनी बनाने में आसानी होगी, क्योंकि हमने आगे ना गुड़ की चाशनी बनानी है। तो बेलन से या फिर उससे घोटे से आपने इसको अच्छे से कूट लेना। आपके पास यदि वो है ना कद्दूकस तो आप उससे कस भी सकते हो, बट उसमें फिर मेहनत लगेगी, कूटना बेटर ऑप्शन है। तो यहाँ पे मैंने गुड़ को अच्छे से कूट लिया है और एक पार्ट यहाँ पे रह गया था तो उसको भी दोबारा से मैंने कूट लिया। तो यहाँ पे घी भी हो गया था गरम और अब हम इसमें डाल देंगे मखाने। तो आज जो रेसिपी है ना उसमें मेजरमेंट का कोई इश्यू नहीं है, आपने जितना बनाना है आप उतना बना लीजिए। और हाँ, यहाँ पे घी ना आप कम भी ले सकते हो, यहाँ पे घी आप ज़्यादा भी ले सकते हो। यदि आपने घी बिल्कुल नहीं डालना है तो आप इसे ड्राई रोस्ट भी कर सकते हो। और अब मखाने को तब तक भूनना है जब तक इसमें एक अच्छा सा क्रंच आ जाए। तो मखाने में मखानों को भूनने में ना तीन से चार मिनट आराम से लग जाएंगे। ऐसे जब आप फोड़ के देखोगे तो अच्छे से फूट जाए, उतना ही आपने इनको भूनना है। तो मखाने अच्छे से भुन गए थे। अब हम इन्हें निकाल लेंगे एक प्लेट में। आंच को ना मैंने बिल्कुल स्लो कर दिया है क्योंकि इसी कढ़ाई में आगे की प्रोसीजर भी करेंगे। तो सारे के सारे मखाने मैंने थाली में निकाल लिए और जो गुड़ कूट के रखा था ना वो भी डाल देंगे कढ़ाई में। तो गुड़ की मात्रा यहाँ पे आप कम या ज़्यादा अपने हिसाब से ले सकते हो कि आपको कितना ज़्यादा मीठा चाहिए या आपने थोड़ा फीका चाहिए, उसी हिसाब से। साथ में मैंने यहाँ पे एक चम्मच डाल दिया है घी और अब गुड़ को ना अच्छे से मिक्स कर लेना है। बहुत ही जल्दी गुड़ की चाशनी बनके हो जाएगी रेडी। तो गुड़ अच्छे से घुल गया है, लेकिन हमें बनानी है गुड़ की चाशनी। चाशनी बनाने के लिए आपने क्या करना है कि जब गुड़ अच्छे से घुल जाए, उसमें झाग बनने शुरू हो जाए, तो आपने एक कटोरी ले लेनी है और उसमें डाल के देखना है थोड़ा सा। और जब आपका गुड़ ना कटक कटक ऐसे टूटने लगे ना, तब तक आपने चाशनी बनानी है। देखो मैंने डाल के देखा कटोरी में। तो इसकी चाशनी अच्छे से नहीं बनी थी, ये जस्ट मैंने ना आपको एग्जांपल देने के लिए किया था। वैसे मेरे को ऐसे पता लग जाता है कि ये चाशनी प्रॉपर बन गई है। अब जो झाग अच्छे से बन गया ना, अब ये झाग चाशनी लगभग बन गई है। वापस से मैंने इसमें कटोरी में फिर से डाला और जो है ना बड़े वाला पार्ट फिर भी इतनी जल्दी से कड़क कड़क की आवाज़ नहीं आएगी, लेकिन पतले पतले है ना कट कट की आवाज़ करेंगे और आपको कट कट की आवाज़ भी ऐसी सुनाई दी। जब तोड़े ना हम कटक कटक ऐसे टूट जाए, आपकी चाशनी ऐसी ही होनी चाहिए। और आंच को आपने ना बिल्कुल स्लो कर देना है, नहीं तो आप जब तक चेक करोगे ना तब तक तो चाशनी एकदम से ओवर कुक हो जाएगी। और जो पार्ट हमने निकाले थे ना गुड़ के, वो मैंने साथ में ही डाल दिया। अब मैंने गैस को कर दिया है बंद, क्योंकि हमारी चाशनी एकदम प्रॉपर बन गई है। मैंने ऐड कर दिया है सफ़ेद तिल। तो यहाँ पे इसमें मखाने भी हो गए, इसमें कैल्शियम से भरपूर तिल भी हो गए और तिल मिक्स करते ही मैंने इसमें मिक्स कर दिया है मखाने जो कि हमने रेडी करके रखे हैं। और आप देख सकते हैं कि गैस को मैंने बंद कर दिया था और अब इनको जल्दी जल्दी से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे आपने ना प्रोसीजर ये जल्दी जल्दी करना है, क्योंकि गुड़ ना बहुत ही जल्दी ठंडा हो जाएगा और एक जगह पे फिर ये सेट हो जाएगा, इसलिए आपने जल्दी से मिक्स कर देना है। और अब मैंने कढ़ाई को उतार लिया है गैस से नीचे और सभी मखानों को ट्रांसफ़र कर लिया है एक थाली में, ताकि ये जल्दी से जल्दी ठंडे हो जाए। और बीच बीच में ना वो स्किप हो गया, पता नहीं कैसे मैंने ट्रांसफ़र किया ना, वो वाली वीडियो मैं ऑन करना ही भूल गई थी। और अब जो मखाने ना आपस में चिपके हुए हैं, इन मखानों को ना आपने अलग अलग करके रख देना है ताकि ये अलग अलग रहे और खाने में आसानी रहे। वैसे ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपने इसको अलग अलग करना है, यदि इकट्ठे हो गए तो फिर वो खाते टाइम हम तोड़ेंगे ना तो फिर वो मखाने भी टूट जाएंगे, इसलिए मैं इनको अलग अलग करके रख रही हूँ ताकि खाने में भी ठीक रहे और दिखने में भी अच्छे लगे। और ये प्रोसीजर थोड़े थोड़े जब गीले हुए ना तभी मैंने कर दिया था। तो ऐसे ही सारे के सारे मखाने मैंने अलग अलग कर दिए थे। मखाने बन के हो गए हैं रेडी और ये बहुत ज़्यादा डिलीशियस होते हैं फ्रेंड्स। ज़रूरी नहीं है कि हमने इनको मीठा ही खाना है, आप मखाने भूनने के बाद चाट मसाला मसाले डाल के भी इसे खा सकते हो। और अब इसका क्रंच तो देखो कितने क्रंची बने हैं। और एक बार बना लोगे ना तो सात से आठ दिन आप इसे आराम से खा सकते हो। बहुत ज़्यादा तो देखो हम बनाते भी नहीं हैं, ये ज़्यादा टाइम के लिए भी बना के रख सकते हो, पर सात से आठ दिन के बाद वापस से इसको फिर से बना सकते हो। ये बहुत ज़्यादा लाजवाब बने थे फ्रेंड्स, आप भी इसे ज़रूर ट्राई करना। और आपको आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Bye friends.